Your understanding.
So hello guys, welcome for you our channel AV box office.
My
दोस्तों आज के दिन हम बात करेंगे फिल्म RRR के first day box office prediction के बारे में। साथ ही साथ दोस्तों हम बात करेंगे तीन अदर फिल्मों की, जैसे कि के जी एफ चैप्टर 2, राधे श्याम और लाल सिंह चड्ढा के first day box office prediction के बारे में। तो और दोस्तों अगर आपको हॉलीवुड, टॉलीवुड और बॉलीवुड की बेहतरीन अपडेट जानना अच्छा लगता है तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं ताकि आने वाली वीडियोज़ की अपडेट आप तक पहुँच पाए शुद्ध हिंदी में सबसे पहले। दोस्तों अगर हम सबसे पहले बात करें फिल्म के जी एफ चैप्टर 2 की, तो दोस्तों प्रशांत नील के डायरेक्शन में बनने वाली एक एक्शन थ्रिलर फिल्म है जिसके अंदर आपको सुपरस्टार यश, श्रीनिधि शेट्टी, रवीना टंडन और संजू बाबा जैसे बेहतरीन एक्टर काम करते हुए नजर आ रहे हैं। दोस्तों फिल्म के दोनों पार्टों का बजट लगभग 450 करोड़ रुपए बताया जा रहा है और दोस्तों इस बार के जी एफ चैप्टर 2 को वर्ल्ड वाइडली 12,500 स्क्रीनों पर लॉन्च करा जाएगा। जबकि दोस्तों ये फिल्म हम सबको 14 अप्रैल को देखने के लिए मिल जाएगी। अब दोस्तों आप सभी को पता है कि के जी एफ चैप्टर 2 हम सबके बीच में 14 अप्रैल को रिलीज होगी पैन इंडिया। तो दोस्तों इस फिल्म से टक्कर लेने के लिए आ चुकी है फिल्म लाल सिंह चड्ढा। और दोस्तों इस फिल्म में आपको आमिर खान, करीना कपूर और दोस्तों नागा चैतन्य जैसे बेहतरीन एक्टर काम करते हुए नजर आएंगे। अब दोस्तों आप सभी को पता है कि जब लाल सिंह चड्ढा में नागा चैतन्य काम करते हुए नजर आ रहे हैं तो दोस्तों लाल सिंह चड्ढा शायद से तेलुगु वर्जन में भी रिलीज हो सकती है। इसी के साथ दोस्तों इस फिल्म को भी 7000 स्क्रीनों पर लॉन्च करा जाएगा और दोस्तों इस फिल्म का बजट 250 करोड़ से ज़्यादा का बताया जा रहा है। दोस्तों आपको बता दें कि फिल्म लाल सिंह चड्ढा एक फिल्म का रीमेक है। वहीं पर दोस्तों अगर हम बात करें फिल्म राधे श्याम की, तो दोस्तों ये फिल्म एक love story action thriller film है जिसके अंदर आपको प्रभास सर और पूजा हेगड़े काम करते हुए नजर आ रही है। दोस्तों आपको बता दें कि इस फिल्म को डायरेक्ट कर रहे हैं राधा कृष्ण कुमार और दोस्तों फिल्म का बजट 500 करोड़ रुपए तक पहुंच चुका है। दोस्तों इस फिल्म को वर्ल्ड वाइडली पैन इंडिया 9000 से ज़्यादा स्क्रीनों पर लॉन्च करा जाएगा और दोस्तों ये फिल्म काफ़ी जल्द हम सबके बीच में रिलीज होने वाली है। और दोस्तों ये कहना गलत नहीं होगा कि आप सभी को पता नहीं होगा कि प्रभास सर का जो बज़ है, जो क्रेज़ है, वो कितना हाई लेवल का बना हुआ है। इसी के साथ दोस्तों बात करें एस एस राजामौली के डायरेक्शन में बनने वाली बेहतरीन फिल्म RRR की, दोस्तों फिल्म का बजट 450 करोड़ रुपए है और दोस्तों फिल्म को वर्ल्ड वाइडली 11,500 स्क्रीनों पर लॉन्च करा जाएगा ऑल लैंग्वेजेस में। जबकि दोस्तों इस फिल्म की जो रिलीज डेट है वो बदल के कर दी गई है 28 मार्च को। और दोस्तों आप सभी को पता है कि 28 मार्च को हम सबके बीच में बच्चन पांडे भी रिलीज हो सकती हैं। पर दोस्तों RRR मूवी एक पैन इंडिया फिल्म है जिसको हिंदी, तमिल, तेलुगु, मलयालम और कन्नड़ लैंग्वेज में रिलीज करा जाएगा। इससे एक बात तो कहना कंफर्म हो चुकी है कि RRR फिल्म अपने पहले दिन वर्ल्ड वाइडली काफ़ी तगड़ा कलेक्शन कर सकती है। पर दोस्तों RRR फिल्म अपने पहले दिन हिंदी वर्जन में कुछ खास कलेक्शन नहीं कर पाएगी। का कारण है दोस्तों बच्चन पांडे। अगर दोस्तों इस फिल्म ने हिंदी वर्जन में 25 करोड़ रुपए भी कमा लिए तो इसका मतलब आप कह सकते हैं कि पेन इंडिया फिल्में कहीं ना कहीं बॉलीवुड के ऊपर राज करने वाली है। अब दोस्तों बात करके के जी एफ चैप्टर टू अपने पहले दिन वर्ल्ड वाइडली कितने करोड़ रुपए कमा सकती है, तो दोस्तों आपको एक बात क्लियर कर दे कि अगर के जी एफ चैप्टर टू लाल सिंह चड्ढा के सामने फीकी नहीं पड़ी तो दोस्तों ये फिल्म अपने पहले दिन हमारे हिंदी वर्जन से पचास से साठ करोड़ रुपए तक की ओपनिंग ले सकती है हंड्रेड परसेंट ऑक्यूपेंसी पे। पर दोस्तों अगर के जी एफ चैप्टर टू हिंदी वर्जन में पचास परसेंट ऑक्यूपेंसी पे रिलीज होती है तो तीस करोड़ रुपए तो कहीं नहीं गए इस फिल्म के अपने पहले दिन। पर दोस्तों बात करें लाल सिंह चड्ढा की, तो दोस्तों लाल सिंह चड्ढा यानी कि आमिर खान सर, जिनको बॉलीवुड का मिस्टर परफेक्ट कहा जाता है, दोस्तों आपको कहना मुझको गलत नहीं होगा कि इनकी आप पुरानी फिल्में उठा के देख लीजिए जो कि ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर रही है। दोस्तों आपको बता दें कि लाल सिंह चड्ढा इस बार आमिर खान हम सबके बीच में के जी एफ के सामने रिलीज करने जा रहे हैं, तो इसका मतलब कहीं ना कहीं फिल्म के ना काफ़ी ज़्यादा दम है। और दोस्तों इसी की वजह से ये फिल्म भी अपने पहले दिन तीस से पैंतीस करोड़ रुपए की ओपनिंग ले सकती है पचास परसेंट ऑक्यूपेंसी पे। पर दोस्तों अगर ऑक्यूपेंसी हंड्रेड परसेंट की रही तो एक बात तो कंफर्म है कि ये फिल्म भी पचास करोड़ रुपए अपने पहले दिन कमा सकती है। इसी के साथ दोस्तों यहाँ पर बात आती है फिल्म राधे श्याम की। और दोस्तों आप सभी को पता है कि राधा कृष्ण कुमार के डायरेक्शन में बनने वाली राधे श्याम, जिसको ऑडियंस काफ़ी बेसब्री से इंतजार कर रही है। दोस्तों हाल फिलहाल में एक यही ऐसी फिल्म है जिसके अंदर अभी सभी सीक्रेट दबा के रखे गए हैं, अभी तक इसका कोई भी विलन रिवील नहीं करा गया। इस फिल्म की बस स्टोरी ही हम सबके बीच में रिवील करी गई है, जिसके अंदर प्रभास सर पूजा हेगड़े से प्यार करते हैं। दोस्तों इस फिल्म का जो छोटा सा टीजर आया था उसने ही हम सबके बीच में साबित कर दिया था कि प्रभास पेन इंडिया सुपरस्टार क्यों है। अब दोस्तों आपको बता दें कि राधेश्याम फिल्म हम सबके बीच में अगर हिंदी वर्जन में हंड्रेड परसेंट ऑक्यूपेंसी पर रिलीज करी जाती है तो दोस्तों ये फिल्म भी बड़ी आसानी से चालीस से पैंतालीस करोड़ रुपए कमा लेगी और दोस्तों वर्ल्ड वाइडली डेढ़ सौ करोड़ रुपए से ज़्यादा का कलेक्शन कर लेगी। पर दोस्तों एक नज़रिए से देखा जाए तो यहाँ पर बाजी मारते हुए नजर आ रही है के जी एफ चैप्टर टू। वहीं पर दोस्तों दूसरी नज़र पे हमको नजर आती है फिल्म आर आर आर, तीसरे नंबर पे नजर आती है फिल्म राधेश्याम और चौथे नंबर पे नजर आती है फिल्म लाल सिंह चड्ढा। अब दोस्तों आपके ओपिनियन क्या है कि फिल्म लाल सिंह चड्ढा सबसे बड़ी हिट रहेगी या फिर दोस्तों ये फिल्म इन तीनों फिल्मों को पछाड़ के रख देगी? आपके कमेंट करके जरूर बताइएगा। जय हिंद, वंदे मातरम।